अभी अभी Ministry of education की तरफ से कुछ guidelines आई हैं सभी स्टूडेंट्स के लिए, जो बच्चे कोचिंग जाते हैं, पढ़ाई करते हैं, सभी के लिए guidelines बहुत ज़रूरी है समझना। इस वीडियो में हम इस सभी guidelines के बारे में अच्छे से बात करने जा रहे हैं। क्या guidelines है, ये चार घंटे पहले का आर्टिकल है, कुछ कुछ जगह पे आपको कुछ मिनट पहले ही ये न्यूज़ दिखी होगी। Ministry of Education issues guidelines for coaching centres prohibits intake of students below sixteen years. सबसे बड़ी बात इस guidelines की है, सोलह साल के कम के बच्चे कोचिंग में एडमिशन नहीं ले सकते। अब कोचिंग वाले जब एडमिशन लेंगे तो आपकी जो age है वो सिक्सटीन होनी चाहिए या उससे ज़्यादा होनी चाहिए, यानी कि आप टेंथ पास आउट होने चाहिए। अगर आप नाइन्थ में हैं तो नाइन्थ में बच्चे चौदह साल का होता है, टेंथ में पंद्रह साल का होता है, तो नाइन टेंथ का बच्चा कोचिंग में नहीं जाने वाला है। यहाँ तक कि छः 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 सॉरी सिक्स सिक्स क्लास के बच्चे, सिक्स सेवन के क्लास के बच्चे भी, सिक्स और सेवन के भी कोटा में जाके पढ़ते हैं। तो जो कोचिंग करते हैं वहाँ पे अब उनका एडमिशन नहीं होगा इस guidelines के हिसाब से, जैसे कि इसमें मैंशनड है। The guidelines come following complaints received by the government about rising cases of student suicides, fire incidents, lack of facilities in coaching incidents, as well as methodology of teaching adopted by them. यानी कि क्या है कि आप जानते होंगे कि लगातार आपको खबरें मिलती हैं कि किसी coaching center में आग लग गई, वहाँ बच्चे ऊपर से छलांग लगा के अपने आप को बचा रहे हैं, ऐसी ऐसी खबरें आती हैं, ठीक है। या फिर सुसाइड्स की बहुत सारी खबरें आई हैं कोटा से लगातार पिछले कुछ टाइम में। तो इस चीज़ को देखते हुए ये guidelines जारी करी गई है और बहुत सही है, बहुत सही है। देखो सबसे बड़े से मेन चीज़ क्या है, एक तो coaching center can not enrol students below sixteen year. चलो ये तो ठीक है, इसमें अब इस बारे में तो थोड़ी सी बच्चों को रहेगी जो नाइन टेंथ के बच्चे हैं कि हम कोचिंग में कैसे एडमिशन लेंगे, वहाँ पे थोड़ी दिक्कत है। लेकिन वैसे ये उन्होंने सोच समझ के किया ताकि छोटे छोटे बच्चों पे ज़्यादा असर पड़ता है इस चीज़ का, ठीक है। तो कोचिंग वाले एक तो मेक मिसलीडिंग प्रोमिसेस, मतलब झूठे वादे नहीं कर सकते, जैसे कि आपको यहाँ फोटो दिख रही है, इस तरह की आपको कोचिंग सेंटर्स की एडवर्टीजमेंट मिलती है कि आप हमारे यहाँ से करो, आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो जब वो कह रहे हैं कि हमारा सिलेक्शन, आपका सिलेक्शन हमारे यहाँ से हो ही जाएगा, इसका मतलब क्या है, प्रॉमिस कर दिया। अब सबका सिलेक्शन तो होने से रहा, नहीं होगा, तो क्या हो गया, फेक प्रॉमिस हो गया। तो ये तो फेक चीज़ें नहीं हो सकती, गलत एडवर्टीजमेंट आप नहीं करेंगे, ये लिखा हुआ है, ठीक। गारंटीड रैंक, गुड मार्क्स, इस तरह के प्रोमिसेस नहीं करने according to the new guidelines. The guidelines for regulating coaching institutes have been framed to address the need for a legal framework and manage the unregulated growth of private coaching centers. It comes following complaint received by the government. No coaching center shall engage tutors having qualification less than graduation. कोई भी coaching center ऐसा टीचर नहीं हायर करेगा जिसकी जो क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन से कम हो, यानी कि कम से कम जो टीचर है वो ग्रेजुएट होना चाहिए। ये चीज़ तो होती है कोचिंग में ज़्यादा ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट और आपके डॉक्टरेट टीचर्स ही रखे जाते हैं। लेकिन हो सकता है कुछ कोचिंग में ट्वेल्थ पास को रख लें, तो ऐसा नहीं कर सकते। The institutions can not make misleading promises, guaranteed rank, good marks के बारे में आप फेक एडवर्टीजमेंट, फेक प्रॉमिस नहीं करोगे, तो ये बहुत सही चीज़ है। Student enrolment should be only after secondary school examination, यानी कि सेकेंडरी स्कूल का मतलब हो गया टेंथ क्लास, टेंथ क्लास से बाद ही एडमिशन होगा।
जो ट्वेल्थ होती है उसको बोलते हैं सीनियर सेकेंडरी, टेंथ को बोलते हैं सेकेंडरी, तो टेंथ के बाद ही होगा। The coaching institutes cannot publish or cause to be published or take part in the publication of any misleading advertisement relating to any claim directly or indirectly. कोई भी फेक एडवर्टीजमेंट नहीं कर सकते हो आप, चाहे डायरेक्टली करो चाहे इनडायरेक्टली, दोनों ही गलत है, ठीक है। कई बार तो इनडायरेक्ट कर देते हैं ना, घुमा फिरा के लिख देते हैं, वो भी नहीं करना है, ठीक है। क्वालिटी ऑफ एजुकेशन और जो फैसिलिटीज़ हैं वो बिल्कुल सही होनी चाहिए, झूठे ऐड नहीं होनी चाहिए। The coaching centre can not hire the service of any tutor और person who has been convicted of any offence. मान लो किसी पे कोई चार्ज लगा हुआ है, ठीक है, उसके ऊपर कुछ धारा लगी हुई है या वो उसको कोई केस चल रहा है, तो उसको आप नहीं रख सकते, ये भी सही है, सही बात है। Coaching centre shall have a website, coaching website की खुद की अपनी वेबसाइट होनी चाहिए, Coaching center की वेबसाइट हो, उसमें सारी डिटेल्स डालनी पड़ेंगी, जो टीचर वहाँ पे पढ़ा रहे हैं उनकी क्वालिफिकेशन क्या है, कोर्सेज क्या है, करिकुलम क्या है, वो कोर्स कब तक कंप्लीट हो जाएगा, हॉस्टल की फैसिलिटीज़ क्या हैं, जो बच्चे हॉस्टल में रहते हैं उनकी क्या फैसिलिटीज़ होंगी, कितनी फीस आप चार्ज करोगे, ये सब लिखना पड़ेगा। और यहाँ तक कि हॉस्टल की फ़ीस भी लिखनी पड़ेगी। सबसे बड़ी चीज़ में आपको क्या लिखेगी ये है, आ, इसमें रिफंड के लिए भी लिखा है। यहाँ पे देखो इस, इस गाइडलाइंस लिखी हुई है, they should establish a mechanism for immediate intervention to provide targeted and sustained assistance to students in distress and stress. मतलब इसमें यह है कि जो बच्चे स्ट्रेस में रहते हैं, परेशान रहते हैं पढ़ाई को लेके, है ना, तो उनका अलग से काउंसलिंग करनी पड़ेगी। कोचिंग वालों के पास अलग से अच्छे काउंसलर्स होने चाहिए, ठीक है, और उनके पास अच्छे साइकोलॉजिस्ट होने चाहिए जो उनको डील करेंगे, स्टूडेंट्स के लिए भी और पेरेंट्स के लिए भी, दोनों को समझाएंगे, उन्हें जो भी दिक्कत है, जो भी उन्हें मेंटल प्रेशर होता है पढ़ाई का या जिस भी चीज़ का, वो सब वो डिस्कस करेंगे उनसे। और ये भी लिखा है कि जो साइकोलॉजिस्ट होंगे वो क्वालिफाइड होने चाहिए, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है इसके अंदर। It is also mentioned that tutors may undergo training in mental health issue to convey information effectively and sustainably to students about their areas of improvement. The guidelines detail the framework on mental well-being come against the backdrop of student suicides in coaching hub Kota in 2023. Kota में जो भी केसेस होते थे उसके बाद ये सोच समझ के गवर्नमेंट ने गाइडलाइन जारी करी है। एक और मेन चीज़ देखो सबसे अच्छी यहाँ पे फीस को लेकर। According to the guidelines, the tuition fees for different courses and curricula being charged shall be fair and reasonable and receipts for the fee charge must be made available. यानी कि जो भी डिफरेंट कोर्स उनकी फ़ीस क्या है, कितनी चार्ज है, वो सब भी देना लिखा होना चाहिए। हॉस्टल की फ़ीस वगैरह भी रिफंड करनी पड़ेगी। देखो यहाँ लिखा हुआ है रिफंड कैसे होगा, जब आप कोई बच्चा कोर्स में एनरोल करेगा, अगर उसने मान लो बीच में से छोड़ दिया, तो छोड़ने के बाद जो उसका बचा हुआ टाइम पीरियड है उसके हिसाब से उनकी फ़ीस जो है वो पे करनी पड़ेगी, और वो भी दस दिन के अंदर अंदर। If the student was staying in the hostel, अगर बच्चा हॉस्टल में रह रहा था तो उसकी हॉस्टल की फ़ीस, उसकी मेस की फ़ीस और अल्सेक्ट्रा जो भी उसकी बाकी फ़ीस है वो सब भी रिफंड करनी पड़ेगी। Under no circumstances the fee based on which enrollment has been made for a particular course and duration shall be increased during the currency of the course. किसी भी हालत में, किसी भी हालत में जो बच्चे ने कोर्स लिया उस समय जो फीस उसको बताई गई उसने एनरोल कर लिया, पूरे कोर्स के ड्यूरेशन में आप फीस नहीं बढ़ाओगे, चाहे करेंसी डाउन हो जाए, जो मर्जी हो जाए, आप फीस नहीं बढ़ा सकते किसी भी कारणवश, ठीक है। Giving teeth to the policy the centre has suggested coaching centre be penalised up to one lakh, और जो इन गाइडेंस को फॉलो नहीं करेगा उसको एक लाख तक का जुर्माना लगेगा।
एक लाख तक क्या लगेगा, उसको जुर्माना देना पड़ेगा और उसका रजिस्ट्रेशन भी कैंसिल हो सकता है, ठीक है। To ensure proper monitoring of the coaching institute the government has propose registration of new and existing centre within three months. तो इसमें जो है जो भी बच्चे coaching center उनको तीन महीने में जो है अपनी रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। तो बहुत अच्छी गाइडलाइंस है, काफ़ी सही चीज़ें हैं जो कि इसमें बताई गई हैं गवर्नमेंट की तरफ से। और ये पूरा आर्टिकल का लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, दी हिंदू का आर्टिकल है, इसको अच्छे से पढ़ लेना। जो भी आपको डाउट हो कमेंट कीजिएगा। टेलीग्राम का लिंक दिया, टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन कर लो। और कोई डाउट तो आप कॉल भी कर सकते हो। कॉल करने के लिए कॉलिंग फॉर ऐप डाउनलोड कर लीजिए, कॉलिंग फॉर ऐप का लिंक दिया हुआ है। और कॉलिंग फॉर ऐप की आईडी भी आपको दिया, कॉलिंग फॉर ऐप पे आप जैसी आईडी सर्च करें कॉलिंग फॉर ऐप की VIBGYOR classes at C M four, आपको कॉलिंग फॉर ऐप पर प्रोफाइल मिल जाएगी, वहाँ से भी आप जाके कॉल कर सकते हैं, अपने डाउट पूछ सकते हैं। Thank you so much.